जाए गुदेव, जाए गुदेव भर परकार से हाजिर नाजिर हमारे परमसंद आला फकीर युग पुरुष मसीहा परमसंद सत्गुरू बाबा जै गुर्दिव जी महराज एवं यहाँ पर बैठे हुए हमारे गुरु महराज के सत्संगत के गुर्भाई बहन जो गुरु महराज को हाजिर नाजिर प्रेमियों बड़ा ही पूर्ण जब उदय होता है तो यह दूसरे प्रेमी का दर्शन परसन होता है और जब गुरु महराज की दया दुआ होती है तभी कुछ मिलता लिए बिना गुरु के दया के यह पत्ता हिलता नहीं है देखिए आप लोगों को ये लग रहा होगा कि हम जय गुर्दियों बोलते हैं, सत्गुरु जय गुर्दियों बोलते हैं सत्गुरु जय गुर्दियों में इसलिए बोलते हैं कि हमारे सत्गुरु से हमारा निसाना ना टूटे उनी में हमारी लगन लगी रहे उनी से हमको शत्यनाम का नामदान मिला है जो महामंत्र मिला है वो हमारे सत्गुरु ने दिया है और सत्गुरु ही एक अमोलक दौलत है अगर आप चाहेंगे कि गुरु महाराज के मुखारबिंद से सुने कि सत्गुरु के बारे में क्या समझाते हैं तो वो भी आपको हम परमार के तोर पर सुनवा देंगे कि गुरू माराज क्या सत्गुरू के बारे में बताते हैं, सत्गुरू ही सर्वपर्य है, सत्गुरू ही मेरा मालिक है, सत्गुरू ही हमको उस धाम में ले जाएगा, कोई दूसरा नहीं ले जाएगा, और हमको समको आत्म समरपण अपने सत्गुरू के चर्णों में करना ही ह होगा सर्व पर्थम हमको आत्म समर्पन किस चीत का करना है मन बुद्धी चीत का इसका जैसे समर्पन कर देंगे गुरू महराज को दे और गुरू महाराज से कह देंगे कि मालिक इसे आप ही सम्हाल करके रखिया हमारे बस की बात नहीं है मेरा कहना नहीं मानता और अगर आप यह सुचते हैं कि हमने एक हजार या दस हजार रुपया दिया है उस सिवा के बदले हम पार हो जाएंगे तो आपने दस हजार दिया किसी ने एक लाग भी दिया होगा अगर आपको दच्छना देने है तो गुरु महरा से नित पर ये प्राथना और बिंती करो कि हे मालिक दच्छना सरूफ हमारे पास देने के लिए कुछ नहीं जब ये दुनिया ये सरीर नास्वान है सुरत जीवात्मा ही आप क्या आंसर है अगर उसी को दच्छना सरूफ तो भी कार कर लो तो ज़्यादा अच्छी बात है मेरा भी काम बन जाएगा और आपकी दच्छना भी आपको मिल जाएगी तो प्रेमियो सबसे बड़ा धोखा हम अपने आप से कर रहे हैं और सबसे बड़ी परेशानी इस बात की है कि जो हम सुमिरन ध्यान भजन ठीक से नहीं कर पा रहे हमें जो हुक्म दिया गया हमें जो समझाया गया हमें जो बताया गया उस चीज में लगन के साथ हमको लगन चाहिए था और जब सामूहिक भजन ध्यान में बैटते थे तो उसी तरह सामूहिक ही रोज करते अगर सामूहिक नहीं करपाथ कर सकते थे तो अकेले ही बैचते पर गुरु महराज की छोटी मोटी परात्तना एक लाइन-दो लाइन की जो गुरुचरणों की हो वह आप बोलत आप लोग परातना बिंती करते गुरु महाराज से और कहते कि है मालिक दया करो हमारा मन बुद्धी चित रुक जाए और हमारा सुमेरन ध्यान भजन बन जाए तब गुरु महराज की दया किर्पा होती और आपका सुम्यनन ध्यान भजन बन जाता और ये मन रुख जाता और इधर जो बैठे हो ये तिरलोक है और इस घाट पर यहाँ पर जीवात्मा बैठी है इधर तो तिरलोक है तिरलोक के सभी देवी देवता आपके अंदर कुंडलिया हैं हर कुंडली पर किसी न किसी देवी देवता का आवास है और यहाँ पर घाट है घाट पर गुरु की बैठक है और गुरु द्वारा असली तो यही है हमको पहले इसी असली गुर्द्वारे के अंदर गुरु महराज से मुलाकात करनी है इसी में अनभो करना है अनभो तो यहीं होगा कहीं अलग नहीं होगा अपने इस असली गुर्धवारे के अंदर जो प्रभू परमात्मा ने सद्गुरु ने उस मालिक ने राम ने बनाया है यही असली मनुष्य मंदिर के अंदर यह सच्चा घाट और यही सच्चा गुर्दवारा है इस गुर्दवारे में हमको तुमको चलने की जरूरत है गुरु महराज के दर्सन करतन करने की जरूरत है और जैसे गुरु महराज की दया किरपा हो जाएगी घाट खुल जाएगा तो आंतर अनभो आपको होगा तो गोश्वामी जी ने लिखा है कि मुद्योंने अंतर्षित में भयूं पुन्चितवत कोसल पुर गयूं मोहि बिलोक राम मुश्काही बहसत तुरत गयूं मुखमाही उन्होंने ये साब साब रामाण में बताया और चताया है कि जब गुरु महराज ने हमारे नामदान दे दिया और हमारा मन बुद्धी चित्य एकाग चित्त हो गया जब हम ये बाहर की आँख बंद किये और ध्यान यूग साधना में बैठे तो उधर जब उधर की आँख खुली मन बुद्धी चित्य एकठा हुआ उधर की आँख खुली तो हम उधर पहुँच गए और हमें देख करके प्रभूराम मुश्कराए और मुश्कराने के बाद में उन्होंने रास्ता दे दिया उधर जाने का अब रास्ता तो खुल गया प्रभु राम के दर्सन हो गए रास्ता मिल गया तो आगे आप ब्रह्म पर जाएंगे ब्रह्म पर गुरु की बैठक है वहाँ पर ससंग सुनेंगे दर्सन परसन को करेंगे गुरु महराद से पूछेंगे हर बात की आपको जानकारी होती रहेगी कहीं आने जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप से रोज गुरु महराद से अंतर में मुलाकात होती रहे बादचीत होती रहे तो भई जाने की क्या जरूरत जहां पर वो हुक्म करेंगे वहीं जाने की जरूरत पड़ेगी और सारी बातों को आप जान लेंगे समझ ल लेगा तो जब आप मनबुधी चित्यकाग चित्यकर करके आराम से बैठेंगे और वहाँ चले जाएंगे आपका सरीर यहीं रहेगा आपको दिखाई सुनाई पढ़ने लगेगा अनभो अनभूती होने लगेगी आत्म बोधात्म ज्ञान होने लगेगा तो उससे बड़ी कि कब आएंगे क्या होगा कैसे होगा इसके भी बारे में अउगत कराते रहेंगे फिर तो आपका मोबाइल फोन जैसे यह मोबाइल फोन इस पर दूसरे से फोन आता है उसी तरह गुरु महराद का भी फोन इसके अंदर आएगा और जैसे फोन आएगा आप आँख बंद कर ल और पूरी बात जो कुछ गुरु महराद बोलेंगे वह आपको समझ में आने लेगी लेकिन समझ में तभी आएगी जब आप सब्द सुनेंगे आपको जब सुनाई पड़े और जब अंतर में दिखाई पड़ेगा और जब तक अंतर में दिखाई नहीं पड़ेगा, सुनाई नहीं पड़ेगा, तब तक कोई काम बनने वाला नहीं है, शुमिरन ध्यान भजन करने के लिए, आत्म भूद आत्म ज्यान करने के लिए, मुक्ती मुक्ष प्राप्त करने के लिए ही तो तुमने नाम दान दिया है कि उसे रखने के लिए लिया और ये कॉल करार किया है कि सुबे साम हम सुब्रन द्यान भजन करेंगे और हे मालिक हमें मुक्ती मोक्ष प्राप्त हो जाए हमें द्यादुआ आपकी मिल जाए और दुबारा हमें आना ना पड़े तो जब दुबारा आना ना पड़े तभी तो मुक्ती मोक्षम को प्राप्त होगा और प्रभू राम के दर्सन के बाद फिर हम ब्रह्म पर जाएंगे ब्रह्म लोग के दर्सन को करेंगे और धीरे धीरे गुरु महाराच पार ब्रह्म पर ले जाएंगे पार ब्रह्म पर असनान करेंगे हरी के ढट पर वहां हरी के द्वार में मानसरोर में तो ये जितनी मैलाई है फूरा कचला और जो पाप पूर्ड है वो तो कर्म भी सब जल जाएगा खत्म हो जाएगा अब तुम्हारे उपर कुछ नहीं रहा अब केवल तुम्हें आना और जाना है आगे का मार्ग भी गुरु महराज की द्याद वा से उनी की किरपा से उनी के चरणों के बल से मार्ग पसस्त होगा अगर आप ये समझते हो कि हम अपने बल से चले जाएगे तो ये बिलकुल मित्खा बात है और या आप ये समझते हो कि कोई गुर्भाई प्रेमी हमको पहुचा देगा तो इभी धोके में मत रहे तुमको तुम्हारा संत सब्गुरु ही पहुचाएगा तुम्हारा गुरु ही पहुचाएगा और उन्होंने ही कौल करार किया है कि हम आए वह देश से जहां तुम्हारो धाम और तुमको घर पहुचाऊना ये एक हमारो काम तो अभी हम लोग घर तो पहुचे नहीं जब घर पहुच जाते तो बात खतम थी अभी जब घर नहीं पहुचे हैं तो पहुचाने की जिम्मेदारी तो उनीकी है हमारी तुम्हारी दिम्मेदारी है सुमिरन ध्यान भजन करनें की तो प्रेमियों लग करके सुबे साम सुमिरन ध्यान भजन करो लेट करके करो बैट करके करो जैसे बनफटे वैसे करो परंत सुमिरन ध्यान भजन जरूर करो जैसे आपके घर में दर्वाजा लगा है अंदर से कुंडी बंद है आप दर्वाजे पर कुंडी खट-खटाते हैं बाहर से तो घर का फामी दर्वाजा खोलता है उसी तरह इस दर्वाजे पर भी कुंडी खट-खटाईए अपने गुरु महराज को याद करके उस कुंडी को खट-कटाना शुरू कीजिए और रोज खट-कटाईए सुबे साम और गुरु जब खुश हो जाएंगे तो दरवाजा अपने आप खुली जाएगा उसके लिए चिंता करने की कोई बात नहीं अब रही बात कि जैसे तुम्हें आत्म बोध आत्म ज्ञान कैसे होगा सरुपर आत्म तो तुमको अपने आप में विश्वास पैदा करना पड़ेगा कि हम इस काम को कर लेंगे उसके बाद में आप एकाग चित्त हो करके कभी भी जमीन में इस तरह करके इस तरफ को जमीन की तरफ मुह या गर्दन धुका करके सुमरन ध्यान भजन नहीं करेंगे या तो सीधा रखेंगे और या तो थोड़ा ऊपर को करेंगे इस तरह से सुमरन ध्यान भैट करके भजन करेंगे तब आपको अनभवन भोती होगी दिखाई सुनाई पड़ेगा आप ब्रह्म पार ब्रह्म महाकाल पुरुष सद्धाम ही जाएगे यह संका मत करो कि हम नहीं जाए यह मेरी मालिक की मोज है वो गुरु मारा समरत है और हर परकार से समर्थता का गुरगान उन्होंने गाया है जब गाया है जब मीरा पहुंच गई हिर्दय पहुंच गए तो हम भी उसी गुरु के सिस्थ हैं हम क्यों नहीं पहुंचेंगे आइसी दिख्छा सक्ति रखो और आइसा जो है अपने हाज मेरी मां पहुंच गई हम जरूर जायेंगे और यह मस्त हो तो कि हम बढ़े हो गये हैं अब हमसे कुछ नहीं बनेगा अरे मन नहीं बढ़ा होता वो तो तुमको मुँशे बोलना, माला नहीं चल रही है, कोई बात नहीं चलो, तुमारा हाथ नहीं काम कर रहा है, माला रख्या रहने दो, लेकिन स्वास और मुँख अंतर में तो स्वास चल रही है, स्वास पे ही सारी चीज बोलना है, जबान हिलानी नहीं है, तो उस तरह स जब सुमेरन ध्यान भजन करोगे तो पर मानदप्रहुप्त हो बनेगा तभी जब संसाद गुरु के सहारे रहोगे और करोगे तभी कुछ मिलेगा बाहर से हमारी तुमारी इच्छा बहुत है कि मारा कितिनी जल्दी आ बिंदी दर्फन कर लेती है और बाहर और अंदर में कोई फरक नहीं अंदर भी दर्सन जब होता है तो मन उतने ही परफुलित होता है उतने ही दया दुआ मिलती है गदगद होता है और सारी विद्या जो है तुमको अंतर की पढ़ाई है बाहर की नहीं पढ़ाई दुनियादारी में रहे तो दुनिया की ची जैगुर्देव बोले आप तो गुरु महराज को उसमें भी हाथ लगाना पड़ा तो हर काम तो गुरु महराज से आपने करवा लिया है और जैगुर्देव असली आप लोग बन गए साकाहारी वद्रदी पहिन के निकलते हो तो लोग कचाहे जैगुर्देव इधाराओ बत जो बताया है उस काम को भी तो करो और उस काम को करोगे नहीं तो कुछ मिलने वाला नहीं है फिर माला पहिन लो सदरी पहिन लो चाहे कुछ भी पहिन लो जैगुर्देव बोलो कुछ नहीं हो ले आप और जब तक सुमिरन भ्यान भजन बनेगा नहीं दिखाई सुनाई बात तो कर सकते हो विचार में मर्श कर सकते हो लेकिन सब्सक्राइब बड़ी चीब है अब हम ये चाहते हैं कि अभी तो एक दो को छोड़ करके सभी ने सशंग फोड़ा से ज्यादा से जो कुछ हुआ कुछ कुछ सुना है हम चाहते हैं कि कम से कम 5-10 श्रवन के लिए अपना मन बुदीचप ऐकात चित हो करके बैठे और केवल सत्गुरु जैगूर्देव बोले या आपको सत्रीगूरु तो जो जब हम याद करेंगे तभी काम बनने वाला है और इससे पहले कोई काम बनने वाला नहीं है तो आप लोग अपने अपने आखों को बंद करेंगे और चाहे तो जैसे यह गमचा लिये हुए हैं आख नहीं रुक रही है तो आख पर ऐसे अपना पट्टी डाला और आख यह सर पर्थम यह आख हरकत कर तो इस आख पर आप अपनी उंबली रख लेंगे दोनों प चुल करूत हैं तो कुछ न मुछ तुमको नीला पीला काला कुछ न कुछ दिखाई जरूर पड़े व और उसके बाद में जब भजन करेंगे तो हाग को छोड़ देंगे दाहने कान पर सुनने की कोशिश करेंगे और उंगली इस तरह से इसे करके नहीं लगा लेंगे इसे करेंगे तब इसमें सब्दाना शुरू हो जाएगा जैसे बाज़ा बजराव वो तुमको सुनाई ना पड़े इस तरह से तुमको कान बंद करना है अब आफ सबसे प्रातना यही है कि आप पांस मिनट बैट भाएं तो पांस मिनट दस मिनट बैट पांस तो दस मिनट के लिए पहले ध्यान कर गई और एक मात्र काम यही करना है और अगर आख उस तरह नहीं रोखना चाहते तो यह जिसे गंचा है पगड़ी है इसमें दो गांठ बानते हैं